नमस्कार दोस्तों, मैं कुंदन शर्मा आप सभी लोगों का मैं वेलकम करता हूं अपने चैनल YMW Solution में। तो फ्रेंड्स, मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आपको Hindustan Unilever कंपनी का distributorship या आपको उसके प्रोडक्ट का सप्लायर बनना है तो आप कैसे बन सकते हैं। तो फ्रेंड्स, पहले मैं आपको HUL यानी कि Hindustan Unilever कंपनी के बारे में मैं आपको बता दूँ। Hindustan Unilever जो कंपनी है इंडिया का one of the most leading consumer good company है। फ्रेंड्स, HUL जो कंपनी है ये अभी करंटली जो है अपना product food sector, beverage sector, personal care plus water purifier और क्लीनिंग एजेंट, ऐसे बहुत सारे सेक्टर है जिसमें HUL कंपनी जो है अपना new product day by day जो है लॉन्च कर रही है। फ्रेंड्स, अभी के हिसाब से बात किया जाए तो HUL जो कंपनी है one of the best company है कंज्यूमर गुड में, जिसका आप distributorship लेके जो है आप अच्छा खासा मुनाफा आप कमा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, मैंने आपको इस वीडियो में बताया है कि अगर आपको HUL कंपनी का distributorship लेना है तो उसके लिए आपका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होगा, प्लस आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट रहेगी, प्लस आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा और आपको HUL जो कंपनी है आपके distributorship पे आपको कितना प्रॉफिट मार्जिन आपको प्रोवाइड करती है। और फ्रेंड्स, अगर आपको HUL कंपनी का distributorship के लिए अगर आपको अप्लाई करना है तो उसके लिए आप ऑनलाइन प्लस आप ऑफलाइन जो है कैसे रिक्वेस्ट जनरेट कर सकते हैं, मैंने आपको इस वीडियो में टोटल चीज जो है डिटेल में मैंने आपको बताया। तो फ्रेंड्स, आप मेरे इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें ताकि आपको जानकारी मिल पाए कि अगर आप Hindustan Unilever कंपनी का distributorship या उसके प्रोडक्ट का अगर आप सप्लायर बनना चाहते हैं तो आप कैसे बन सकते हैं। और फ्रेंड, वीडियो अच्छा लगे तो आप इसको लाइक एंड शेयर जरूर करें। चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
फ्रेंड्स, अगर आप HUL यानी कि Hindustan Unilever लिमिटेड कंपनी का distributorship आप लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपका एलिजिबिलिटी यानी कि आपका योग्यता क्या होगा वो हम लोग देखेंगे। फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं जैसा लिखा हुआ कि applicant should complete the age of 21 years, यानी कि जो भी एप्लीकेंट HUL कंपनी का distributorship के लिए अप्लाई करने जा रहा है उसका जो मिनिमम एज है वो 21 ईयर्स होना चाहिए और उसका जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है उसका टेंथ स्टैंडर्ड होना चाहिए अगर वो ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करता है तो। और अगर वो अर्बन यानी कि शहरी क्षेत्र से है तो उसका जो मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड होना चाहिए। देन उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि applicant must have space for godown and also for distributor outlet, यानी कि फ्रेंड्स जो भी एप्लीकेंट है उसके पास में सफिशिएंट स्पेस होना चाहिए गोडाउन और आउटलेट के लिए। देन उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि applicant should already engage in FMCG sector, यानी फ्रेंड्स HUL जो कंपनी है वो अपना distributorship या डीलरशिप वैसे व्यक्ति को देती है जो पहले से ही एफएमसीजी सेक्टर में काम करती हो। और आप बोल सकते हैं कि जो व्यक्ति को एफएमसीजी सेक्टर में एक्सपीरियंस है उसी व्यक्ति को HUL जो है अपना distributorship या डीलरशिप देती है। देन उसके बाद सभी के मन में एक ही क्वेश्चन होगा कि सर मुझे इन्वेस्टमेंट कितना करना पड़ सकता है। आप देख रहे हैं जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर आप रूरल एरिया से बिलोंग करते हैं और आप HUL के distributorship या डीलरशिप के लिए अप्लाई करते हैं, देन आपको देख रहे हैं यहाँ पे आपको मिनिमम जो अमाउंट है आपको 25 लाख रुपया आपको लगाना ही पड़ेगा HUL के distributorship के लेने के लिए। देन उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ फॉर अर्बन एरिया, यानी कि आप शहरी क्षेत्र से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपको मिनिमम जो है 50 लाख रुपए जो है आपको लगाना पड़ेगा HUL का distributorship लेने में। देन उसके बाद हम लोग देखेंगे कि आपको कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहेगी अगर आप HUL का डीलरशिप या distributorship आप लेते हैं तो। जैसे कि देख रहे हैं आपका जो पहला डॉक्यूमेंट है वो पैन कार्ड लगेगा, देन उसके बाद आपका आधार कार्ड का कॉपी लगेगा, देन उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको एक एड्रेस प्रूफ में आपको एक डॉक्यूमेंट्स देना पड़ेगा। आप देख रहे हैं कि एड्रेस प्रूफ में आप इलेक्ट्रिसिटी बिल या राशन कार्ड आप दे सकते हैं। देन उसके बाद आप देख रहे हैं कि आपका बिजनेस रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट आपको देना पड़ेगा। जैसे कि एमएसएमई का अगर रजिस्ट्रेशन होगा तो आप उसका सर्टिफिकेट देंगे। आप देखते होंगे कि आपको एक चेंबर ऑफ कॉमर्स से भी आपको जो एक सर्टिफिकेट मिलता है आपके बिजनेस से, तो वो भी आप दे सकते हैं। अगर आपका प्राइवेट लिमिटेड फॉर्म है तो आपको आरओसी देना पड़ेगा। देन उसके बाद आप देख रहे हैं आपको एक ट्रेड लाइसेंस जो है आपको देना पड़ेगा आपके रिस्पेक्टिव म्युनिसिपल एरिया से। देन उसके बाद आपको एक जीएसटी नंबर लेना पड़ेगा, उसका जो जीएसटी का कॉपी है आपको सबमिट करना पड़ेगा। देन उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपका जो भी स्पेस है आउटलेट के लिए या गोडाउन के लिए, अगर आपने रेंट पे लिया है तो आपको रेंट एग्रीमेंट देना पड़ेगा। अगर वो स्पेस आपका खुद का है तो आपको सेल डीड देना पड़ेगा। देन उसके बाद आप देख रहे हैं कि आपका जो भी बिजनेस नेम होगा उस बिजनेस नेम से आपका करेंट अकाउंट होना चाहिए। देन उसके बाद हम लोग देखेंगे कि जो भी एप्लीकेंट HUL का distributorship के लिए अप्लाई करता है तो उसको क्या-क्या चीज़ की रिक्वायरमेंट रहेगी। जो भी एप्लीकेंट है HUL के distributorship या डीलरशिप के लिए अप्लाई करता है तो उसको एक व्हीकल रखना पड़ेगा जिससे वो प्रोडक्ट की डिलीवरी कर सके। देन उसके बाद आप देख रहे हैं computer set with HUL IT solution software, यानी कि आपको HUL यानी कि Hindustan Unilever की तरफ से आपको IT solution के लिए एक सॉफ्टवेयर प्रोवाइड किया जाएगा। वो सॉफ्टवेयर प्लस आपको कंप्यूटर सेट, ये सारी चीज़ की जो व्यवस्था है आपको रखनी पड़ेगी। देन उसके बाद आप देख रहे हैं सीसीटीवी कैमरा फॉर सर्विलेंस, यानी कि आपको सर्विलेंस के लिए यानी कि सिक्योरिटी पर्पस के लिए आपको सीसीटीवी कैमरा जो है आपको लगाने पड़ेंगे आपके आउटलेट या गोडाउन में। देन उसके बाद आपको सेल्स मैनेजर और सेल्स टीम जो है आपको हायर करने पड़ेंगे। अगर आप टोटल अगर काउंट करें तो आपको जो है 5 से 6 जो है मेन पावर आपको रखने पड़ेंगे। देन उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ power backup round the working hour, यानी कि जब तक आपका वर्किंग आवर रहेगा उस समय तक जो है पावर बैकअप आपके आउटलेट या गोडाउन में जो है आपका अवेलेबल रहना चाहिए। देन उसके बाद हम लोग देखेंगे कि अगर आप HUL का यानी कि Hindustan Unilever लिमिटेड कंपनी का distributorship या डीलरशिप के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा। तो फ्रेंड जैसा कि मैंने आपको बताया था कि अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं यानी कि रूरल एरिया से बिलोंग करते हैं तो आपको मिनिमम जो अमाउंट है 25 लाख रुपीस जो है आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। आप मैक्सिमम कितना भी कर सकते हैं। देन उसके बाद अगर आप शहरी क्षेत्र से बिलोंग करते हैं यानी कि आप अर्बन एरिया से बिलोंग करते हैं तो आपको 50 लाख यानी कि 50 लाख रुपए जो है आपको मिनिमम इन्वेस्टमेंट करना ही पड़ेगा। देन उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ नो सिक्योरिटी और distributor fee taken by the HUL। Friends आपने सही सुना, Hindustan Unilever कंपनी जो है distributorship या डीलरशिप के लिए कोई भी सिक्योरिटी मनी नहीं लेती है। देन उसके बाद आप देख रहे हैं फ्रेंड्स मैंने आपके इन्वेस्टमेंट को यहाँ पर बाइफरकेट करके बताया है। जैसा कि आप देख रहे हैं ऑफिस रिक्वायरमेंट यानी कि आपको डिस्ट्रीब्यूटर के लिए आपको एक आउटलेट की जरूरत पड़ेगी, उसका जो स्पेस एरिया है वो 150 स्क्वायर फीट होना चाहिए। उसके लिए मैंने रेंट जो है 10,000 मैंने कंसिडर किया है। देन उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे गोडाउन रिक्वायर्ड, आपको HUL का प्रोडक्ट रखने के लिए आपको एक गोडाउन की जरूरत पड़ेगी जिसका स्पेस जो है 1200 से 1500 स्क्वायर फीट होना चाहिए। अगर आपका खुद का है तो उसका जो कॉस्ट है वो नील रहेगा। देन उसके बाद देख रहे हैं यहाँ पे अगर आप रेंट या लीज पे आप गोडाउन लेते हैं तो आपको 40 से 50 हज़ार रुपये जो है आपको खर्च करने पड़ेंगे पर मंथ। उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ कमर्शियल व्हीकल, यानी कि आपको HUL का प्रोडक्ट डिलीवर करने के लिए आपको एक व्हीकल की जरूरत पड़ेगी जिसका मैंने कॉस्ट 2.5 लाख रुपया कंसिडर किया है। देन उसके बाद आप देख रहे हैं इन्वेंट्री कॉस्ट, यानी कि आपको HUL का प्रोडक्ट खरीदने के लिए आपके पास में पैसे होने चाहिए, तो उसका जो कॉस्ट है वो मैंने 40 से 45 लाख रुपया मैंने कंसिडर किया है। देन आप देख रहे हैं उसके बाद अदर कॉस्ट जो है 1 लाख रुपीज़ मैंने कंसिडर किया है। तो फ्रेंड्स अगर आप ये सारे कॉस्ट अगर आप कंसिडर करेंगे तो आपको डेफिनेटली जो है 50 लाख रुपीज़ जो है आपको मिनिमम इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा।
जैसा कि देख रहे हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा हुआ है मैन्युफैक्चरर, डिस्ट्रीब्यूटर, होलसेलर, रिटेलर और कंज्यूमर। यानी फ्रेंड्स आप डिस्ट्रीब्यूटर बन रहे हैं, यानी कि फ्रेंड्स आपका जो भी कम्युनिकेशन होगा डायरेक्ट कंपनी के साथ में होगा। तो फ्रेंड्स उसके बाद हम लोग देखेंगे कि अगर आप HUL कंपनी का आप distributorship अगर आप लेते हैं तो आपको HUL कंपनी यानी कि Hindustan Unilever कंपनी जो है आपको कितना प्रॉफिट मार्जिन आपको प्रोवाइड करती है आपके distributorship पे। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि Hindustan Unilever जो कंपनी है वो अपना प्रॉफिट मार्जिन जो है तीन परसेंट से लेकर आठ परसेंट तक वो डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट पे प्रोवाइड करती है। तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पे एवरेज प्रॉफिट मार्जिन जो है पाँच परसेंट मैंने कंसिडर किया है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे अगर आपका मंथली का जो सेल है अगर पंद्रह लाख का होता है उसके हिसाब से आपका ग्रॉस प्रॉफिट जो है सेवेंटी फाइव थाउजेंड पर मंथ का होता है, अगर आप प्रॉफिट मार्जिन जो है फाइव परसेंट का अगर कंसिडर करते हैं तो। तो फ्रेंड्स मैंने जो सेल्स कंसिडर किया ये मिनिमम सेल्स मैंने कंसिडर किया है क्योंकि आप distributorship आप बनने वाले हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पे आप distributorship बनने वाले हैं, आपका जो माल है वो होलसेलर के पास भी जा सकता है और डीलर के पास भी जाएगा और रिटेलर के पास भी जाएगा। तो फ्रेंड्स आप सोच सकते हैं कि आपका जो मिनिमम सेल है वो मैंने फिफ्टीन लैक्स कंसिडर किया, आपका जो सेल है वो डेफिनेटली पच्चीस से तीस लाख के आसपास मंथली का जाएगा। तो उसके हिसाब से आपका प्रॉफिट मार्जिन और ग्रॉस प्रॉफिट दोनों आपका बढ़ेगा। तो फ्रेंड्स उसके बाद हम लोग देखेंगे कि अगर आप HUL कंपनी का अगर आप distributorship लेते हैं तो आपका प्रोसेस क्या होगा। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पे आपको प्रोसेस बताया है कि क्या प्रोसेस हो सकता है Hindustan Unilever लिमिटेड कंपनी का आप distributorship लेना चाहते हैं तो। जैसा कि देख रहे हैं there is no any online process of appointing any distributor और सप्लायर। कोई भी ऑनलाइन तरीका नहीं है HUL का distributorship या सप्लायर बनने का। देन उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ, all appointment are done after a detail background check, face to face meeting with company representative and execution of legal agreements. Friends मैं आपको बता दूं कि अगर आपको HUL कंपनी का distributorship अगर आपको बनना है तो फ्रेंड्स उसके लिए जो है आपको ओवर द फोन या आपको एडवर्टाइजमेंट का आपको वेट करना पड़ेगा, तभी जो है आपको distributorship HUL कंपनी का मिल सकता है। अगर फ्रेंड्स आप डायरेक्टली जो है कस्टमर केयर को कॉल करके अपना रिक्वेस्ट जनरेट करते हैं तो फिर आपके एरिया का जो भी HUL का टेरिटरी मैनेजर होगा वो आपसे फेस टू फेस जो है मीट करेगा, फिर आपका जो भी स्पेस होगा उसको चेक करेगा, देन सारे लीगल डॉक्यूमेंट्स चेक करेगा। अगर वो सही रहेगा तभी जाकर जो HUL का टेरिटरी मैनेजर है वो आपका पेपर जो है कंपनी की ओर फॉरवर्ड करेगा। देन उसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि all communication to the distributor is done via an official Unilever email ID. Friends मैं आपको बता दूं कि HUL का distributorship या dealership लेने के लिए बहुत ज़्यादा फ्रॉड भी अभी मार्केट में चल रहा है। तो फ्रेंड्स आप इससे जो है सावधान रहें। जो भी आपको HUL का distributorship या dealership के लिए आपको अगर मेल आता है, मैं आपको बता दूं कि वो HUL कंपनी के ऑफिशियल जो ईमेल है उसी से आपको जो है कम्युनिकेट किया जाएगा। अगर आपको ऐसा कोई मेल आता है तो आप पहले चेक करें कि वो HUL के ऑफिशियल ईमेल आईडी है कि नहीं। अगर ऑफिशियल ईमेल आईडी है तभी जाकर जो है आप अपना जो भी इंफॉर्मेशन है उसके साथ शेयर करें। और फ्रेंड्स उसके बाद देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है कि once the verification and all step listed above are completed the distributor receive a unique six digit code This is assisted and follow up by the company manager at each and every step. Once this code is created, IT infrastructure is set up at the distributor point by an IT team of company and supply chain linking is done. Friends मैं आपको बता दूं कि अगर आपका सारे लीगल डॉक्यूमेंट जो है आपके सही रहे, उसके बाद जो भी आपका प्रोसेस है कंपनी के थ्रू अगर आपका पूरा डन हो गया यानी कि कंप्लीट हो गया, तो उसके बाद जो है आपको सिक्स डिजिट का आपको एक डिस्ट्रीब्यूटर आपको कोड प्रोवाइड किया जाएगा HUL कंपनी की तरफ से। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं कि जब आपका एक बार डिस्ट्रीब्यूटर कोड जनरेट हो गया, उसके बाद आपका जो भी कम्युनिकेशन होगा वो HUL के मैनेजर से आपका डायरेक्टली होगा। आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप डायरेक्टली जो है मैनेजर को कॉल करके जो है आप अपना प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद क्या होगा कि आपका जो भी डिस्ट्रीब्यूटर आउटलेट रहेगा वहां पे HUL कंपनी का आईटी इंफ्रास्ट्रक्चर का टीम आएगा और आपका जो भी पूरा सेटअप है बिलिंग का प्लस आपके प्रोडक्ट का, वो सारी चीज़ का वहाँ पे सेटअप करके जाएगा। तो फ्रेंड्स जितना भी मैंने आपको बताया ये सारे स्टेप आपको फॉलो करने पड़ेंगे अगर आप HUL के अगर distributorship या डीलरशिप आप बनना चाहते हैं तो। तो फ्रेंड्स सबसे बड़ा क्वेश्चन क्या है कि आप HUL कंपनी को आप डायरेक्टली जो है आप अपना रिक्वेस्ट कैसे भेज सकते हैं, प्लस आप ओवर द फोन कैसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं मैंने नीचे में यहाँ पे एक नंबर प्रोवाइड किया है कि for distributorship regarding inquiry call, आपको इस टोल फ्री नंबर पर आपको कॉल करना पड़ेगा। देन उसके बाद आप देख रहे हैं पहला में जो है आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करने का ऑप्शन आएगा। अगर आपको हिंदी लैंग्वेज सेलेक्ट करना है तो आपको प्रेस वन करना पड़ेगा। देन उसके बाद अगेन जो है आपको distributorship के लिए आपको प्रेस वन प्रेस करना पड़ेगा। तो, तो फ्रेंड्स आपका जो कॉल है डायरेक्टली जो है डिस्ट्रीब्यूटर डिपार्टमेंट में आपका ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो फ्रेंड्स उसके बाद जो है आप सारे इंक्वायरी ले सकते हैं, अपने एरिया का डिस्ट्रीब्यूटर रिक्वेस्ट जो है आप जनरेट कर सकते हैं। और फ्रेंड्स आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने एक और नंबर आपको प्रोवाइड किया है। यहाँ पे अगर आपको कोई भी HUL का प्रोडक्ट के बारे में आपको जानकारी चाहिए या कोई भी कंप्लेन करना रहा या कोई भी आपको फीडबैक देना रहा तो आप इस नंबर पे कॉल करके आप दे सकते हैं। और फ्रेंड्स एक जरूरी बात आप देख रहे हैं मैंने यहाँ पे नीचे में नोट में लिखा है कि Hindustan Unilever Limited does not demand any fee, advance payment, royalty और deposit in exchange of an HUL distributorship. यानी कि फ्रेंड्स Hindustan Unilever कंपनी जो है वो ना तो कोई आपसे फी डिमांड करती है, ना कोई एडवांस पेमेंट आपसे डिमांड करती है, ना भी कोई रॉयल्टी डिमांड करती है। अगर कोई आपसे डिमांड करता है तो यानी वो फ्रॉड है, तो आप इससे सचेत रहें। और जो मैंने आपको तरीका बताया है Hindustan Unilever लिमिटेड कंपनी का distributorship बनने का, आप वही तरीका आप फॉलो करें। डेफिनेटली जो है आप HUL का distributorship जो है आप ओपन कर पाएंगे। फ्रेंड्स अगर आपको HUL कंपनी का डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट लेने में कोई भी प्रॉब्लम आता हो तो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करें, मैं आपको वहां पे आंसर भी करूंगा और आपको step-by-step गाइड भी करूंगा। तो फ्रेंड्स मेरा वीडियो अच्छा लगे तो आप इसको लाइक एंड शेयर जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि फ्रेंड्स मेरे जितने भी नए नए वीडियो है वो आपको टाइम टाइम मिलते रहे। बस आज के लिए इतना ही इस वीडियो में, धन्यवाद, जय हिंद।